जय हिंद, जय भारत। और आप सभी का एक बार फिर स्वागत है भारद्वाज व्लॉग में। और मैं आया हूँ आज शेरकोट, dhampur से छः किलोमीटर की दूरी पर खो नदी के किनारे एक कस्बा है छोटा सा, जिसे हम शेरकोट कहते हैं। और शेरकोट जाना जाता है ब्रुश बनाने के लिए। हम लोग जो और आप जो ब्रुश जो है पेंट करने में इस्तेमाल करते हैं, उसके लिए ये जो है कस्बा जाना जाता है। और पूरे भारतवर्ष में नहीं अपितु भारत से बाहर भी जो है बड़े स्तर पर इस ब्रुश का जो है निर्यात होता है। तो मैं आज जिस शख्सियत से आपको रूबरू कराऊंगा वो शेरकोट की एक नामचीन और रसूखदार जो है ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं। तो आइए मैं मिलवाता हूँ आपको शहज़ादा परवेज़ साहब। और मैं आप सब लोगों का तारुफ़ करा रहा हूँ एडवोकेट शहज़ादा परवेज़ साहब से। सर पहले तो आपको नमस्कार।
नमस्कार मोहित बाबू।
आ, सर आप जिस परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं, जिस ख़ानदान से शेरकोट के, तो उस परिवार की पृष्ठभूमि के बारे में आप जो है मैं बताइए थोड़ा सा।
आ, मेरे दादा शेख निहाल अहमद साहब इंग्लिश पीरियड में ऑनरेरी मजिस्ट्रेट थे। ऑनरेरी मजिस्ट्रेट अंग्रेज़ लोग नियुक्त करते थे, वो लोग क्षेत्र के मुकदमे देखते थे, उनकी सुनवाई करते थे। हिंदू साहिबान में बाबू थम्मन सिंह जी के जो विधायक रह चुके हैं हमारे यहाँ, उनके पिताजी चौधरी बुद्ध सिंह ऑनरेरी मजिस्ट्रेट रहे और मुस्लिम कम्युनिटी में मेरे दादा शेख निहाल अहमद ऑनरेरी मजिस्ट्रेट रहे।
तो देखिए बाबूजी जिस परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं वो उसके विषय में बाबूजी ने हमें बताया है। अब बाबूजी मेरा पहला प्रश्न जो है यहाँ से शुरू होता है कि शेरकोट जाना जाता है अपने ब्रुश उद्योग के लिए। तो यहाँ प्रश्न ये उठता है कि जो बुरुश बनना कब से शुरू हुआ और सबसे पहला बुरुश कब बना और किस सन में बना, आप इस विषय में बताइए हमें।
जहाँ तक मैंने सुना है, ये इसके बुरुश जो बना है वो मेरे शेख निहाल अहमद जो दादा थे वो उन्होंने इसकी बुनियाद रखी शेरकोट में, और ये इंडस्ट्री आज सारे मुल्क में फैली हुई है और इससे लोगों को रोज़गार मिल रहा है। और जो इस इंडस्ट्री को चला रहे हैं, जो इसमें कार्यरत मज़दूर हैं, वो आज मेरे दादा शेख निहाल अहमद को दुआ देते हैं कि उनकी बदौलत ये व्यवसाय चल रहा है।
देखिए हमने आज जो बिल्कुल टॉपिक उठाया ना, एकदम नया उठाया है। ये तो सब लोग कहते हैं कि शेरकोट में जो है ब्रुश बनता है, लेकिन आज तक ये कोई नहीं बताया न पाया कि ब्रुश के जो है इस उद्योग के जनकदाता कौन है, कहाँ से उत्पत्ति हुई, किसने ये शुरू किया। तो हमें आज पता चल रहा है कि शेख निहाल अहमद जी जो थे जनाब के दादाजी थे, सबसे पहला ब्रुश वही लेके आए थे। और सर ये ब्रुश कहाँ से लेके आए थे जो सबसे पहला ब्रुश आया था वो?
ये जहाँ तक मैंने अपने बुज़ुर्गों से सुना है कि केरला में एक डिस्ट्रिक्ट है अलेप्पी, वहाँ से ये बुरुश आया था और वो इंग्लिश था, वो शायद उसका नाम हैरिस था। और तो मेरे दादा के दिमाग में ये आया कि ये इंडस्ट्री यहाँ कायम की जाए, तो उन्होंने उस बुरुश को तोड़ा और उसमें देखा कि इसमें क्या-क्या है, कितनी मात्रा में बाल हैं, कितनी मात्रा में और सब चीज़ें हैं। तो उसे बाकायदा उसका निरीक्षण करके और उसी उसी उसकी बिल्कुल हूबहू कॉपी करके वो बनाया गया और फिर ये इंडस्ट्री शेरकोट में डेवलप हुई।
तो बाबूजी लगभग ये कितने साल पुरानी बात होगी जो ब्रुश बनना शुरू हुआ है? जो आपके दादाजी शेख निहाल अहमद साहब जो पहला ब्रुश लाए थे वो लगभग कौन से सन में लाए होंगे सर, कुछ बता सकते हैं आप हमें?
देखिए साहब, मेरी डेट ऑफ बर्थ तो सन सत्तावन की है और सन सत्तावन में ही मेरे दादा शेख निहाल अहमद की डेथ हो चुकी है, हो चुकी थी। तो इसका मतलब उससे पहले ही ये बुरुश इंडस्ट्री यहाँ कायम हो गई थी।
तो हम ये मान के चलें कि शेरकोट का जो ब्रुश उद्योग है वो लगभग आप ये मान के चलें कि अंग्रेजी शासनकाल के समय से चल रहा है, ऐसा हम कह सकते हैं।
जी हाँ, जी जी हाँ, सही फरमा रहे हैं आप।
और सर आपकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो कहाँ से हुई है?
देखिए जनाब, मैं शुरू से अलीगढ़ पढ़ा हूँ। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में मेरी तालीम हुई है। वहाँ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के अपने हाई स्कूल हैं, तीन थे उस ज़माने में, अब तो ज़्यादा हो गए हैं। तो मैं जो यूनिवर्सिटी का हाई स्कूल था, मैंने वहाँ से हाई स्कूल किया, फिर वहीं से मैंने और आगे की पढ़ाई करी। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि जो इंडिया का हॉकी का कप्तान था ज़फ़र इकबाल, वो मेरे क्लास फेलो रहे हैं, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और आज भी मेरे उससे व्हाट्सएप पर वार्तालाप होते रहते हैं। वो मेरे साथ यूनिवर्सिटी टीम में भी खेला, मैं हम दोनों साथ में ही खेलते थे। वो लेफ़्ट आउट खेलते थे, मैं लेफ़्ट इन खेलता था।
अच्छा, आप यूनिवर्सिटी जो हॉकी टीम थी उसमें खेले हैं।
जी हाँ।
तो देखिए बाबूजी ने बहुत ही रोचक बात हमें बताई है कि ज़फ़र इकबाल साहब जो इंडियन हॉकी टीम के कप्तान रह चुके हैं, वो बाबूजी के क्लासमेट हैं और बाबूजी के फ्रेंड हैं और अब भी बाबूजी से उनकी वार्तालाप होती रहती है।
जी हाँ।
और बाबूजी एक किस्सा और सुनने में आता है कि शेरकोट में जो है मुहर्रम निकलते थे किसी समय में तो वो बंद हो गए थे, तो उसके पीछे की क्या कहानी है?
जी। उसके पीछे एक हादसा हो गया था यहाँ पर, क्या उसमें गोली चल गई थी, पुलिस ने गोली चलाई थी, उसमें एक आदमी की डेथ हो गई थी। तो इस वजह से ये मुहर्रम का जुलूस शेरकोट में निकलना बंद हो गया था।
तो लोग में और ख़ास तौर से शिया लोग आए हैं मेरे चचा के पास, शेख बिलाल अहमद के पास, और उनसे इल्तिजा करी कि ये सिलसिला फिर दोबारा से क़याम होना चाहिए। तो मेरे चाचा शेख बिलाल अहमद एसपी से मिले और उन्होंने अपनी ज़िम्मेवारी या उन्हें एसपी साहब को एश्योरेंस दिया कि ये आप इस ये जुलूस निकालने की इजाज़त दी है, अब मेरी सारी ज़िम्मेवारी मेरी रहेगी, कोई उसमें तो बात नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। तो एसपी ने उनकी बात पे यकीन करके फिर दोबारा से ये मुहर्रम का जुलूस निकलवाना शुरू किया। और उस जुलूस में ख़ास बात ये रहती थी कि मेरे चचा घोड़ी पे सवार होके आगे आगे चलते थे और वो ही पूरी जुलूस का कंट्रोल करते थे। वो जहाँ चाहे चाहते थे वहीं जुलूस रुकता था, कितनी देर रुकता था ये सब उन्हीं की मर्ज़ी पे था। उनकी गाइडेंस में ही ये मुहर्रम का जुलूस दोबारा पुनः शुरू हुआ।
पुनः शुरू हुआ, दोबारा शुरू हुआ।
जी हाँ।
और बाबूजी इस समय इस समय जो है पूरे शेरकोट क्षेत्र में आपके यहाँ कितनी फर्म जो है वो रजिस्टर्ड होंगी ब्रुश की?
हाँ, तकरीबन 300 से ज़्यादा रजिस्टर्ड बुरुश की फर्म है यहाँ पर। और कुछ लोग क्वालिटी बनाते हैं। क्वालिटी का मतलब यह है कि जो बुरुश स्वामी हैं वो अपने यहाँ फैक्ट्री में बुरुश ना बनवा के दूसरों को दे देते हैं बनाने को, उसे क्वालिटी कहते हैं।
तो देखिए आपने देखा होगा एक शब्द होता है क्वालिटी, और क्वालिटी जो शब्द अमूमन इस्तेमाल किया जाता है वो गुणवत्ता के लिए किया जाता है। लेकिन इस कार्य में जो ब्रुश बनता है वहाँ क्वालिटी का मीन्स ये होता है कि जो लोग अपनी मैन्युफैक्चरिंग दूसरे के यहाँ कराते हैं निर्माण, तो उसको क्वालिटी बोलते हैं। और अगर हमारे पास समय रहा तो हम आपको जो ब्रुश निर्माण होता है वो भी दिखाएंगे, दिखा देंगे हम। तो बाबूजी ने इतनी हमें जानकारी दी। और देखिए सबसे अच्छी चीज़ मैं बता दूं आपसे, जहां हम बैठे हुए हैं बाबूजी के घर का प्रांगण है और बहुत ही आलीशान घर और बहुत पुराना घर बना हुआ है, अंग्रेजी शासनकाल का बना हुआ होगा बाबूजी लगभग ये।
जी हाँ।
और हमारे बैकग्राउंड में बिल्कुल महलनुमा आकृति है, ये मुख्य द्वार है। तो बाबूजी आपने हमें बताया कि यहाँ लगभग जो है 300 फर्म्स हैं जो रजिस्टर्ड हैं।
जी हाँ जी।
अच्छा, सरकार की एक योजना है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, तो उसमें शेरकोट का नाम आता है कि नहीं आता है?
जी। नहीं, ये तो हमारे साथ हम शेरकोट वालों के साथ बड़ी बदकिस्मती हुई कि ये योजना के अंतर्गत हम लोग आने चाहिए थे शेरकोट बुरुश इंडस्ट्री, लेकिन ये योजना नगीने चली गई। हमारे साथ नाइंसाफ़ी हुई है बुरुश उद्योग के साथ। हालांकि बुरुश उद्योग वाले नगीने से ज़्यादा जीएसटी देते हैं।
देखिए धामपुर से सत्रह या अट्ठारह किलोमीटर की दूरी पर एक कस्बा और है उसको नगीना कहते हैं और नगीना जाना जाता है अपनी काष्ठ कला के लिए,
वुड क्राफ्ट
वुड क्राफ्ट के लिए। और बाबूजी के अनुसार कि यहाँ पे 300 फर्म है तो बहुत बड़ी बात है। और नगीना की अपेक्षा शेरकोट वासी ज़्यादा रेवेन्यू प्रदान करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो बाबूजी ने हमें बताया है कि वो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट में जो है वहाँ का नाम दिया गया है, शेरकोट को जो है उससे वंचित कर दिया गया है, नज़रअंदाज कर दिया गया है।
नज़रअंदाज कर दिया गया।
तो बाबूजी कुछ ऐसी चीज़ें बताइए जो लोगों को ना पता हो। और हाँ, एक चीज़ और बता दूँ, बड़ी हास्यपद बात है ये कि शेरकोट की जो भौगोलिक स्थिति है वो बड़ी अजीब है। आप अगर यहाँ आएंगे तो आपको अंदर आने के बाद में ऐसा महसूस होगा कि आप कहीं हिल स्टेशन पे हैं, बहुत ऊंचाई नीचाई है। और पुराने समय में एक कहावत चला करती थी कि शेरकोट वो जगह है जहाँ पे गधे जो हैं छतों पे चरा करते हैं। तो ये क्या कारण है बाबूजी, आप हमें इसके बारे में बताइए।
जी हाँ, आप बहुत सही फरमा रहे हैं। असल में ये ऊंचा नीचा जगह कस्बा था और यहाँ पुराने ज़माने में जंगलात थे, तो यहाँ जो मुग़ल बादशाह थे शेरशाह सूरी, ये उनकी शिकारगाह थी, वो यहाँ शिकार करने आते थे।
जी।
ऊंचा नीचा था, ये जंगलात थे, तो कुछ जगह ऐसी हैं कि वो धरातल पे हैं और कुछ जगह ऐसी हैं कि वो छत है, तो जा, जो जानवर वगैरह चरते हैं या गधे वगैरह चरते हैं, तो इसलिए ये मशहूर हो गया कि शेरकोट में छतों पे गधे चरते हैं।
तो क्या बाबूजी वर्तमान समय में भी यही स्थिति है या कुछ बदल गई अब?
नहीं, ये पहले ज़माने की बातें हैं, अब तो सब पक्के मकान बन गए। यहाँ छप्पर वगैरह थे, बिल्कुल खो के किनारे वो सब पक्के हो गए मकान। अब तो ये सिलसिला जारी नहीं है।
और शायद अब गधे भी नहीं रहे होंगे।
हाँ, गधे तो हैं, लेकिन वो रेत वेत ढोने का और मिट्टी ढोने का काम करते हैं, लेकिन अब चरते नहीं हैं छतों पे, ये ज़रूर हो गया।
देखिए, धामपुर की बात हो और शेरकोट का जिक्र ना आए तो ऐसा तो असंभव हो नहीं सकता है। और बाबूजी मेरा एक प्रश्न और है आपसे कि हमारे यहाँ एक जामा मस्जिद है, बहुत पुरानी मस्जिद है, उसमें एक शिलापट लगा हुआ है, कस्बा धामपुर थाना शेरकोट। तो <clears throat> मैं अपने दर्शकों को जो है शेरकोट थाना भी घुमाऊंगा, समय मिलेगा तब। लेकिन आप हमें ये बताइए, हमने ये सुना है कि जो धाम शेरकोट का जो थाना वर्तमान समय में है वो जो बाग हैं आम के उनके बीच में है और लगभग शेरकोट कस्बे कस्बे से जो मुख्य कस्बा है उससे लगभग 200 या 300 मीटर की दूरी पे पड़ता है। तो बाबूजी ऐसा सुनने में आता है कि जो पहला वाला थाना था वो दूसरी जगह पे था और वो शेरकोट के अंदर था, तो उसके विषय में हम जानकारी दीजिए और यहाँ से जो है वो थाना वहाँ कब स्थानांतरित हुआ?
अभी मुझे पता चला है कि हमारे फैज़ान भाई ने बताया कि वो ये जो पुराना थाना अब स्थापित हुआ था, ये अट्ठारह सौ पचासी में हुआ था।
जी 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 जी
तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं जो नौवीं पे थाना था वो अट्ठारह सौ पचासी तक यहाँ रहा होगा।
जी जी। तो नौवीं जो भर्ती थी वो शेरकोट के अंदर भर्ती थी?
जी हाँ, बिल्कुल, यहाँ 500 कदम आ, आगे है, बिल्कुल खो के किनारे पर है। और मैं ये बता दूं पुराने थाने के बारे में कि ये ज़िला पंचायत का जगह थी और ज़िला पंचायत ने ही इसे बेचा है।
अच्छा अच्छा, तो जिला पंचायत ने वो जगह जो है सेल आउट कर दी, फिर थाना जो है उठा के वहाँ शिफ्ट कर दिया गया जहाँ पे वर्तमान समय में है।
जी हाँ, जी जी हाँ, जी हाँ।
और शेरकोट थाने की एक विशेषता और बता दूं कि पूरा पूरे जिला बिजनौर के अंदर सबसे ज़्यादा खूबसूरत थाना है। खूबसूरत इन द सेंस मेरा कहने का ये है, और चारों ओर से हरियाली से भरपूर थाना है और अंदर भी पूरे आपको लगेगा अंदर जाने के बाद में कि आप किसी थाने में नहीं हैं, आप किसी जो है फार्म हाउस में आए हुए हैं। इतना सुंदर थाना बनाया हुआ है उन्होंने। मैं आपको घुमाऊंगा थाना। तो बाबूजी और कुछ विशेष बात बताइए हमें शेरकोट के विषय में।
मैं मैं एक बात और बता दूं, किसी ज़माने में यहाँ शेरकोट में काजी हाउस भी हुआ करता था और पोस्टमार्टम हाउस भी था। ये सब अंग्रे, अंग्रेज़ी पीरियड की बातें हैं। मेरे ख़्याल में जब ये शेरकोट थाना भी रहा होगा जब dhampur चौकी थी, तो ये उसी ज़माने की ये सब बातें हैं। लेकिन अब ना काजी हाउस रहा और ना पोस्टमार्टम हाउस रहा यहाँ पर।
अच्छा बाबूजी, कुछ आपका इतना, आप इतने जो है रसूखदार परिवार से ताल्लुक़ रखते हैं, कुछ ऐसा देखने को मिल सकता है कि जो बहुत पुराना आइटम हो अब ना उपलब्ध होते हों वो?
हाँ, वो एक मैं मैंने आपसे पहले भी ज़िक्र किया था, मेरे दादा की एक मोहर थी, वो लकड़ी पे उनका नाम खुदा हुआ था।
जी जी जी। अच्छा
हाँ हाँ, वो अपने लेटर पैड पे वही इस्तेमाल करते थे, शेख निहाल अहमद रईस शेरकोट उसमें खुदा हुआ था जी।
जी,
तो मैं जल्दी जल्दी में उसे ढूंढ नहीं पाया, लेकिन मैंने एक दो चीज़ें और निकाली हैं उनके लिए।
अच्छा, निकाल के रखे हैं
हाँ, एक सुराही स्टैंड है और एक बहुत पुराना स्टूल है उन उन्हीं के ज़माने का।
जी,
सुराही स्टैंड जब इस्तेमाल करते थे वो, जब dhampur तहसील में जाते थे इजलास करने तो वो बग्घी से जाते थे। बग्घी इस समय है नहीं, वो वो शायद हमारे सेल आउट कर दिए। तो वो जब इजलास करने जाते थे तो वो उसमें सुराही रख लेते थे उसमें स्टैंड के साथ, तो वो मैं आपको दिखाऊंगा।
तो देखिए हम आपको जो है अंग्रेजी शासनकाल का एक सुराही जो पानी वाली होती है उसको रखने का स्टैंड और बाबूजी के दादाजी का समय का एक स्टूल है, वो दिखाएंगे बाबूजी हमें।
अच्छा, ये क्या है बाबूजी?
ये स्टूल है, सब उन्हीं के ज़माने का है।
अच्छा अच्छा, देखिए ये ये छोटा सा स्टूल है ये, और ये स्टूल अंग्रेजी शासनकाल का है, है ना?
जी हाँ, जी जी।
और ये बा, बाबूजी के जो है जो दादाजी थे शेख निहाल अहमद साहब, ये उनका स्टूल है।
और ये सुराही स्टैंड है, इसमें सुर, इसमें यहाँ सुराही रखी जाती है।
अच्छा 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 अच्छा, जी जी। और ये पानी की जो सुराही चलती थी पुराने समय में, ये उसका स्टैंड है। और ये जिससे वो स्लिप ना हो, ये यहाँ से इस पे यहाँ रखी जाती थी पानी की सुराही। तो ये भी अंग्रेजी शासनकाल की बनी हुई है। और देखिए पुरानी यादें और पुराने सामान सजो के रखना बहुत बड़ी कलाकारी है, बहुत कम लोग कर पाते हैं, लेकिन बाबूजी ने अभी तक की हुई है। तो बाबूजी के इसके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
शुक्रिया साहब, शुक्रिया। मैं, मैं बुरुश के बारे में और बता दूं, बुरुश
हाँ सर, बुरुश के बारे में एक चीज़ रह रही थी, बुरुश के बारे में बताना सर भूल गए थे, तो सर उसके बारे में और बताएंगे हमें।
बुरुश पेंटिंग बुरुश भी होते हैं और अब तो यहाँ शेरकोट में रूलर बुरुश भी सप्लाई हो रहे हैं।
जी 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 जी
जी, रूलर कम वो क्या कहते हैं टाइम लेता है और ज़्यादा उसमें एरिया में कवर करता है। और पेंटिंग ब्रश के साथ साथ यहाँ ड्राइंग ब्रश भी बनते हैं, जिसे आर्टिस्ट ब्रश कहते हैं।
जी
जी, वो पहले तो नेवले के बाल से बनते थे, जाव जावरे के बाल से बनते थे, लेकिन उस पर प्रतिबंध है।
अच्छा,
आ, जी हाँ, तो अब वो तो जावरे के बाल तो यहाँ शेरकोट में बनते नहीं। अब उसका अल्टरनेट आया, सिंथेटिक बाल हैं, उससे वो बन रहे हैं, लेकिन उसमें वो बात नहीं है जो जावरे के बाल में, नेवले के गिलहरी के बाल में होती थी।
होती थी।
जी, वो फिनिशिंग नहीं आती है इसमें। जी, तो इस वजह से इसकी डिमांड बहुत कम है, वो उसकी ज़्यादा थी जावरे वाले की।
गिलहरी और नेवले के बाल जो होते हैं उनको मिला के जो है जावरा बोलते हैं, उन दोनों के जो ब्रुश बनता था।
जी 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 जी, आर्टिस्ट फ्लैट कराते हैं ये लोग। ये जी, ये ब्रश आर्टिस्ट फ्लैट कहलाता है।
अच्छा
तो दो तरीके का ब्रश हो गए, पेंटिंग ब्रश और आर्टिस्ट ब्रश। और पेंटिंग ब्रश में ये इंचों के हिसाब से बनते हैं, इसमें आध इंच से लेके और चार इंच तक ज़्यादा तादाद में बनते हैं।
जी।
पाँच इंच के भी बनते हैं, लेकिन पाँच इंच की कम तादाद में बनते हैं। ज़्यादातर ये पाँच इंच के जो ठेकेदार होते हैं वाइट वाश वाले, वो इसे इस्तेमाल करते हैं।
एक चीज़ और उठती है कि लोग बहुत कहते हैं कि यहाँ बाल श्रम होता है। देखिए, कहना बड़ा आसान है बाल श्रम में, जो बच्चे बाल श्रम कर रहे हैं उनकी घर की परिस्थितियाँ क्या हैं, ये जानने की कोशिश कोई नहीं करता है, क्योंकि बाल श्रम कोई अपनी मर्ज़ी से नहीं करता है, ना ही किसी को बाल श्रम करने का शौक़ हो, होता है। तो बाबूजी उसी विषय में कुछ बताना चाहते हैं।
जी हाँ, आपने सही फरमाया। यहाँ पर ब्रुश की फैक्ट्री में कुछ बच्चे भी काम करते हैं, लेकिन उनकी मजबूरी है और वो उनके माँ बाप की उसमें सहमति होती है कि वो काम करें, तो उनकी आर्थिक स्थिति सही नहीं होती। मेरा सरकार से ये डिमांड है, जिस तरह कि क्या कहते हैं कोविलपट्टी तमिलनाडु में एक कस्बा है, वहाँ पे माचिस बनती है और भदोही में कालीन बनते हैं, वहाँ पे भी बाल श्रम होता है, लेकिन सरकार ने वहाँ पे बहुत सुविधाएँ दे रखी हैं उन बच्चों के लिए। उन्होंने वजीफ़ा वगैरह भी दे रखा है और सायकालीन स्कूल चला रखे हैं। तो मेरी सरकार से डिमांड है कि ये शेरकोट में भी यहाँ पर वो सुविधाएँ दी जाएँ जो वहाँ पे कोविलपट्टी और भदोही में उन्होंने सरकार ने दे रखी है। यहाँ पे एक सायकालीन स्कूल भी खोला जाए जिससे जो बाल श्रम करने वाले बच्चे शाम को अपना पढ़ाई भी कर सकें। ये मेरी आपके चैनल के माध्यम से सरकार से डिमांड है।
तो बाबूजी ने इतनी अच्छी और इतनी महत्वपूर्ण जानकारी हमें दी है, उसके लिए बाबूजी का बहुत बहुत धन्यवाद कि इतना बहुमूल्य समय आपने हमें प्रदान किया। और मैं आपको बाबूजी का बगीचा घुमा देता हूँ। बाबूजी, आप एक पौधा बता रहे थे हमें, एक पेड़ की, वो अमेरिका से आया हुआ है, तो वो बताइए हमें। और ये हैं हमारे साथ अरबाज़, बाबूजी के पड़ोसी हैं। अरबाज़ यार हाय वाय करो ऐसे कैसे काम। और देखिए अब कैमरा मैन हूँ मैं Mohit Bhardwaj, और फैज़ान भाई मेरे साथ सामने मेरे। और ये, ये जो पौधा बाबूजी बता रहे थे, ये इसके पत्ते हैं, देखिएगा ये इसके पत्ते हैं। हमारे यहाँ ऐसे पत्ते जो है केले पे होते हैं, इतने बड़े बड़े पत्ते। और ये इसकी फलियाँ हैं। ये पौधा बाबूजी अमेरिका का है तो ये फूल है या फल है इस समय, क्या है ये?
जी मेरे ये सब फूल ही कह सकते हैं आप।
जी
जी, मेरे बड़े भाई वहाँ अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में बॉटनी डिपार्टमेंट में हैं, अब तो रिटायर हो गए।
जी।
तो उनके दोस्त अमेरिका गए थे, तो वहाँ से ये प्लांट लाए थे, तो उन्होंने मेरे भाई साहब को दे दिया, भाई साहब यहाँ sherkot लिया है।
जी जी।
तो ये
तो इसको कितने वर्ष हो गए होंगे आपके यहाँ?
इसे कोई पंद्रह साल के करीब हो गए यहाँ।
पंद्रह वर्ष हो गए इसे।
जी हाँ जी।
बाबूजी इस तरह के कुछ और पौधे भी हैं जो विदेशी हों अपने यहाँ?
विदेशी तो और तो कोई नहीं, ये सब बॉन्साई है, ये कोई बीस साल पुराना है।
अच्छा, आपके यहाँ लगे हुआ लगा हुआ बगीचे में?
जी हाँ, ये बीस साल जी हाँ।
बीस वर्ष हो गए इसे। चलिए, और कुछ?
और कैक ये कैक्टस मैं दिखाऊँ ये आपको, ये तो कोई पचास साल पुराना है।
अच्छा देखिएगा बाबूजी के यहाँ पचास वर्ष पुराना कैक्टस है। अच्छा, ये रखा हुआ है ये,
ये देखिए इस, इसने देखिए गमला को भी कवर कर लिया है
और पूरा गमला इसने कवर्ड कर लिया है। देखिएगा ये
जी, ये कोई सब जी जी, कोई पचास साल पुराना है ये।
गमले के चारों ओर फैल गया ये। अच्छा, बाबूजी बता रहे हैं कि इसकी आयु जो है लगभग पौधे की पचास वर्ष हो चुकी है।
जी।
और बाबूजी ये कौन कौन से रखे हुए हैं यहाँ पर?
<coughs> ये सब क्रूमटन वगैरह हैं ये सब। जी, और
और एक चीज़ और दिखाते हैं, देखिए ये पलंग है बाबूजी, है ना, और कितनी पुरानी नक्काशी है इस पे,
हाँ ये, हाँ ये सब अंग्रेज़ी पीरियड का है ये।
और अंग्रेजी शासनकाल का पलंग है ये, इस्तेमाल नहीं हो रहा, बाहर रख रखा है आपने।
जी। ये मेरी
और फैज़ान भैया हमारे जो है पौधों का अवलोकन कर रहे हैं, कौन-कौन से पौधे लगे हुए हैं।
ये पौधा देखिए बगैर पत्ती का है ये। तो ये, ये जाड़ों में लाल हो जाता है, इसमें ये खासियत।
इसका जो पौधे का कलर, जो कलर है वो चेंज हो जाएगा।
हाँ, वो लाल हो, वो लाल हो जाता है जाड़ों में।
अब जैसे ये ग्रीन हो रखा है तो उसमें रेड हो जाएगा, बाकी इस पे फूल या पत्ती नहीं आती हैं।
हाँ, रेड हो जाता है। फूल, फूल वूल कुछ नहीं आते सिर्फ।
देखिए ये पौधा जो है सर्दियों में लाल हो जाएगा और गर्मियों में हरा है ये। बाबूजी ये जहाँ हम हैं ये क्या है?
ये क्या कहते हैं?
ये बैठक टाइप की होगी, है ना?
हाँ, बैठ जी, बैठक तो अंदर है जी।
जी जी जी, ये बैठक का सहन है और ये यहाँ लगे हुए पौधे।
सहन
और देखिए ये कुर्सी, बाबूजी इसको क्या बोलते हैं?
ये आराम कुर्सी कहलाती है जी। ये भी
ये देखिएगा आराम कुर्सी,
मेरे दादा के ज़माने की है, शेख निहाल अहमद।
ये बाबूजी के दादाजी के समय की कुर्सी है यहाँ ये। और मैं Mohit Bhardwaj, अब मैं आप लोगों की आज्ञा चाहूँगा। जय हिंद, जय भारत।